पर बात करेंगे, जिनमें राजस्थान की जनता को प्रदेश में चहुं ओर विकास की उम्मीद है। मोदी सरकार में राजस्थान को मिले चार मंत्रियों में दो को कैबिनेट मंत्री बनाया गया है, एक को राज्य मंत्री और एक को स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री के रूप में शामिल किया गया है। इसमें जोधपुर से तीसरी बार लगातार सांसद चुने गए गजेंद्र सिंह शेखावत को कैबिनेट मंत्री में जगह दी गई है। गजेंद्र सिंह शेखावत राजस्थान में राजपूत समाज के बड़े नेता के रूप में हैं और ऐसे में उनको मंत्री पद मिलना तय माना जा रहा था। अब वो तीसरी बार मोदी कैबिनेट का हिस्सा बन गए हैं, जबकि भूपेंद्र यादव अलवर से सांसद बने हैं और इससे पहले वो राज्यसभा से भी सांसद थे, लेकिन इस बार वो लोकसभा से सांसद बन गए हैं। इसके साथ ही उन्हें कैबिनेट में भी जगह दी गई है। हालांकि भूपेंद्र यादव मूल रूप से हरियाणा के रहने वाले हैं, लेकिन उन्हें अलवर सीट से टिकट दिया गया था और उन्हें जीत हासिल हुई है। साथ ही अजमेर के सांसद भागीरथ चौधरी को भी मंत्रिमंडल में जगह मिली है। भागीरथ चौधरी को राज्य मंत्री के रूप में मोदी कैबिनेट में शामिल किया गया है। भागीरथ चौधरी पहली बार केंद्रीय मंत्रिमंडल में शामिल किए गए हैं। वहीं अर्जुन राम मेघवाल को भी मंत्री पद दिया गया। हालांकि इस बार कैबिनेट मंत्री की जगह उन्हें स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री के रूप में शपथ दिलाया गया है। पिछली सरकार में वो कानून मंत्री के रूप में काम कर रहे थे, लेकिन इस बार स्वतंत्र प्रभार राज्य मंत्री के रूप में जगह दी गई है। आपको बता दें कि अर्जुन राम मेघवाल मारवाड़ नहरी क्षेत्र से अकेले प्रमुख दलित चेहरा है और इसके साथ राजस्थान की जनता को चार केंद्रीय मंत्रियों की संभावना थी और वो मिले। प्रदेश की जनता की निगाहें चारों केंद्रीय मंत्रियों पर टिकी हुई हैं। वहीं पिछली बार की तरह इस बार भी कांग्रेस बीजेपी सरकार पर हमलावर है। कांग्रेस।